धनतेरस के दिन ही बहुत सारे वस्तुओं की खरीदारी की जाती है। हम तमाम तरह के आपको नमक के संबंधित उपाय बतलाएंगे, लेकिन दोस्तों एक बात जान लीजिए, ये पांच पर्वों का त्यौहार है, पांच दिनों का त्यौहार है और धनतेरस के दिन से ही स्टार्ट आप कीजिएगा अपने घर में। गजेंद्र मोक्ष एक स्तुति है विष्णु भगवान की और माँ लक्ष्मी उनसे ही जुड़ी हैं, विष्णु भगवान से। तो दोस्तों एक स्तुति है गजेंद्र मोक्ष, इसका आप अगर श्रवण करते हैं धनतेरस के दिन, धन चतुर्दशी के दिन या फिर दीपावली के दिन, तो फिर इसका आपको अगर एक बार भी श्रवण करते हैं या पाठ करते हैं तो इसका पंद्रह हजार गुना ज़्यादा फल मिलेगा। दोस्तों आपको शायद पता होगा या हो सकते हैं हमारे बहुत दर्शक नहीं जानते होंगे कि गजेंद्र मोक्ष होता क्या है। आप यूट्यूब पर सर्च कीजिए और वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। बहुत ही सुंदर सी स्तुति है, आप उन्हें सुनिए। इससे आपके तमाम तरह के जो बुरे ग्रह हैं, जो आपके पास धन को आने नहीं दे रहे हैं, माँ लक्ष्मी आपकी कृपा नहीं बरसा पा रही हैं, उन सभी बंद रास्तों को, बंद बंधी किस्मत को खोलने में बहुत ही कारगर उपाय है गजेंद्र मोक्ष को सुनना। हो सकता है बहुत सारे दर्शक सोचते होंगे क्या बोरिंग टाइप्स दे रही हैं, लेकिन नहीं दोस्तों, एक बार आप ट्राई करें और लगातार चालीस दिनों तक सुनिएगा सुबह के समय स्नान करके। प्लीज़ हमारी कहना माने। दोस्तों हम बात कर रहे हैं नमक की, और नमक इस धनतेरस आप जरूर लाइए नमक, और इसी नमक से आप खाना बनाइए। धनतेरस से लेकर भैया दूज तक पूरे पाँच दिनों तक आपको नए पैकेट नमक से खाना बनाना है। और इसी नमक से घर में पोछा भी लगवाइए, जल में थोड़ा सा डाल के। साथ ही आप कांच की एक कटोरी लें और उसमें थोड़ा सा नमक निकाल कर छोटा सा बाउल लेना है आपको, अपने पूजा के कोने में यानी उत्तर पूर्व के कोने में रख दें। इससे क्या होगा, आपके एक तो घर में सकारात्मकता बनी रहेगी, दूसरी दीपावली की रात में तमाम तरह के टोटके वगैरह किए जाते हैं ताकि घर में बरकत हो और माँ लक्ष्मी का आगमन हो। बुरी शक्तियाँ नमक में इकट्ठी हो जाएंगी, आपके घर में सकारात्मकता बनी रहेगी। और हर सप्ताह आप नमक को चेंज कीजिएगा, बहते पानी में डालना है तो आप बेसिन में भी डाल सकते हैं, फ्लश कर दें या फिर, और फिर अगले सप्ताह फिर से आप नए नमक का भर दें उस कांच के बाउल में। आप देखिएगा कुछ ही दिनों में आपकी जो बंधी किस्मत है वो खुल जाएगी और माँ का आशीर्वाद आपको मिलने लगेगा। दोस्तों ये तो बहुत ही नमक का सिंपल सा उपाय है, आप ज़रूर करें। इस दीपावली धनतेरस आपको भगवान बरकत दे और आपके कार्यों में तरक्की दे। दोस्तों धनतेरस के दिन अगर आप चांदी खरीदते हैं, वैसे तो अभी तो हर कोई चांदी का छल्ला, हमने जैसा हम अपने बार बार अपने वीडियोस में बतलाते रहते हैं हम कि चांदी का छल्ला पहने अपने अंगूठे में, अगर आप व्यवसायी हैं, क्योंकि व्यवसायी लोगों को राइट हैंड के अंगूठे में चांदी का छल्ला पहनना बहुत ही शुभ रहता है। और चांदी का कड़ा, अगर आपको चांदी सूट नहीं करता है तो सोने का छल्ला या फिर सोने का कड़ा भी पहन सकते हैं, लेकिन धनतेरस के दिन इस बार आप ज़रूर खरीद लें। अगर आपके पास नहीं है, अगर है तो फिर कोई बात नहीं है, आप पहने रहें। और इसके आप खरीद कर दीपावली के पूजन के समय ज़रूर रखिएगा वहाँ पे माँ लक्ष्मी के पास, और इसे आपको दीपावली के पूजन के बाद धारण कर लेना है, या फिर दूसरे दिन स्नान वगैरह करके इस छल्ला या जो आपने कड़ा खरीदा है उसे धारण करें। इसमें आपका माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद रहेगा और इसे अगर आप धारण करते हैं तो इसका आपको शुभ परिणाम लंबे समय तक प्राप्त होगा। दोस्तों, आप धनतेरस के दिन जो भी सामान खरीदेंगे उसे दीपावली के दिन ज़रूर यूज में लाइएगा, जैसे कि बर्तन है, पूजा का सामान है, जो वैसे भी हम आपको बार बार बतलाए हैं कि इस दिन दीपक मिट्टी का, गणेश जी लक्ष्मी जी की मूर्ति, कौड़ी, गोमती चक्र, झाड़ू, इन सभी चीज़ों को ज़रूर लानी चाहिए। दोस्तों, झाड़ू तो ज़रूर लाइएगा आप, एक या तीन, लेकिन जोड़े की संख्या में झाड़ू मत लीजिएगा, जैसे कि दो चार ये स्टाइल में झाड़ू मत लीजिएगा। और एक झाड़ू आप मंदिर में भी दान कर दें, अगर पास में कोई मंदिर है तो एक अपने लिए भी खरीदें और इसी झाड़ू, नई झाड़ू से दीपावली के दिन पूरे घर की सफाई करें। आपके पास पहले से झाड़ू है फिर भी एक खरीद लें, क्योंकि फिर तो आपको काम में आएगा ही। दोस्तों, हम अब दीपावली के दिन अक्सर अपनों को उपहार गिफ्ट्स देते रहते हैं, लेकिन आप जो भी उपहार गिफ्ट्स दें या तो धनतेरस के पहले खरीदें या फिर बाद में खरीदें, क्योंकि धनतेरस के दिन आप सिर्फ अपने लिए शॉपिंग कीजिएगा, किसी दूसरों के लिए मत कीजिएगा, वरना माँ लक्ष्मी दूसरों के दिन चली घर चली जाएंगी। क्योंकि धनतेरस का दिन बरकत देने का है, हर एक वस्तु आपको पंद्रह हज़ार गुना ज़्यादा लाभ देगा। तो इन वस्तुओं को खुद के लिए खरीदें ताकि आपको लाभ हो, ना कि दूसरों को। दूसरे कोई अपने लिए खुद कर रहे हैं तो आप भी अपने लिए कीजिए, क्योंकि माँ का आशीर्वाद सबों के लिए मायने रखता है। दोस्तों, इस दिन यम का दीपक भी जलाया जाता है, जैसा कि आपको पता है। यम देवता की पूजा पूरे साल में सिर्फ इसी दिन होती है। इस दिन आप अपने मुख्य द्वार के, घर के मुख्य द्वार के दाहिने साइड दीपक जलाइए, सरसों के तेल का या फिर तिल के तेल का। उसमें एक कौड़ी और एक रुपया का सिक्का देना मत भूलिएगा दोस्तों। और वहाँ पे थोड़े से फूल वगैरह डाल दें और यम देवता से प्रार्थना करें कि आपके घर में सभी सुखी रहें, अच्छे से रहें। दोस्तों, इस दिन यम देवता का दिया निकालने से घर में अकाल मृत्यु घर वालों का आपको, आपके घर वालों को सामना नहीं करना पड़ेगा और दुर्घटना वगैरह से भी आपके घर वाले सुरक्षित बने रहेंगे। दोस्तों, सुख और समृद्धि का पर्व है ये धनतेरस, दीपावली। माँ लक्ष्मी और गणेश जी की पूजा आप इसी दिन से स्टार्ट कर दीजिए, उन्हें भोग लगाइए। अगर आपके घर में खीर बनता है तो ठीक है, नहीं तो सफ़ेद मिठाई की भी आप भोग लगा सकते हैं। धनतेरस की पोटली आप ज़रूर बनाइएगा, क्योंकि धनतेरस के दिन जो पोटली बनाते हैं वो पूरे साल आपको समृद्धि देता है। दोस्तों, आपको किचन के लिए एक पोटली बनाना है और उस पोटली में आपको एक पीला कपड़ा लें। पीला कपड़ा में साबुत चावल थोड़े से रखें ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा रखना है और टूटा हुआ चावल ना हो, उसमें एक चुटकी केसर, एक चुटकी हींग और थोड़ा सा पीली सरसों, साथ में हींग और एक चुटकी हल्दी। ये पांच चीज़ें आपको बांध के अच्छे से बांध लें उसे मोटली को और किचन में रख दें। ऐसी जगह रखें कि किसी और का नज़र नहीं पड़े, सिर्फ आप उसे देखें तो ठीक है। और ये पूरे एक साल वहीं पड़े रहने दें। साफ़ सफाई करते हैं तो चेंज कर सकते हैं स्थान, कोई दिक्कत नहीं है। और फिर अगले साल इसे आप जल में प्रवाहित कर दें। अगर आपने पिछले साल बनाया है तो इस साल उसे फेंक प्रवाहित करके नई पोटली बना लें। हर बार आपको ऐसा ही करना है। दोस्तों, दूसरा पोटली है, आपको एक रेड कपड़ा लेना है। सबसे पहले तो एक थाली लें, उसके ऊपर रेड कपड़ा रखें और एक मुट्ठी चावल जो समूचा हो, एक मुट्ठी चीनी, आठ लौंग और एक सिक्का लेना है एक रुपया का। उस रेड कलर के कपड़े पर एक स्वास्तिक बनाइए अपने लेफ्ट साइड यानी बाएं साइड, और स्वास्तिक के ऊपर चावल से बनाना है और चा उसके ऊपर एक सिक्का रख दें और अपने राइट साइड यानी दाएं साइड आप ओम लिखिए चीनी से और उसके ऊपर आठ लौंग रख दें और माँ लक्ष्मी के पास ही रहने दें। दीपावली के अगले दिन इसे जल में प्रवाहित कर दें या फिर किसी मंदिर में रखाएं या फिर किसी को दान कर दें। अगर आप इस सप्ताह नहीं कर पा रहे हैं तो ग्यारह दिनों के बाद कीजिएगा, अगर दीपावली के सुबह नहीं किए हैं तो, या फिर किसी शुक्रवार के दिन ऐसा आप कर दीजिएगा। इससे क्या होगा, धन की बरकत बनी रहेगी और लक्ष्मी माँ का परमानेंट आपके घर में अस्थायी निवास हो जाएगा। आपके घर में माँ लक्ष्मी कृपा बरसाएंगी और व्यवसाय में, नौकरी में बरकत देंगी। धन्यवाद।